आप सभी लोगों का हमारी Shama's gardening में बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं कुछ flowering plant ऐसे लेके आई हूँ जो हम इंडोर लगा सकते हैं या खिड़की के पास रख सकते हैं जहाँ हल्की फुल्की धूप लगती भी रहे। और बहुत से फ्रेंड्स का ये कहना था कि उनके यहाँ बहुत कम धूप आती है या बालकनी है तो बालकनी में एक घंटे की धूप आती है या आधा घंटे की धूप आती है, तो ऐसी जगह हम flowering plant कौन-कौन से रख सकते हैं या अपने शौक़ जो पूरे हम करना चाहते हैं वो कर सकते हैं। तो देखिए, आज मैं ऐसे प्लांट कुछ लेके आई हूँ flowering plant, जिनको आप खिड़की के पास या कम धूप आती हो वहाँ ये सर्वाइव कर जाते हैं और बहुत अच्छी से फ्लावरिंग करते रहते हैं। शेड पसंद है, शेड लविंग प्लांट है ये और बहुत ही प्यारी सी फ्लावरिंग है। और मैं इनको आपको यही सजेस्ट करूँगी, जब भी आप इंडोर इनको रखना चाहें तो इनको इंडोर ऐसी जगह रखिए जहाँ हल्की फुल्की धूप, जैसे कि धूप की गर्माहट या जहाँ खिड़की का, खिड़की पे हवा आना और जाना का जगह हो, वहाँ रखिए इनको, तो ये वहाँ और अच्छे सर्वाइव है। फुल इंडोर नहीं रखिएगा कि फुल इंडोर की थोड़ी सी एनर्जी बाहर प्लांटों को बहुत ज़रूरी होती है, फूल देने वाले तो स्पेशली। तो चलिए स्टार्टिंग करती हूँ। बहुत ही अच्छी खूबसूरत flowering plant है और बहुत ही प्यारी फ्लावरिंग करता है। हम ऐसी जगह इन प्लांटों को रख सकते हैं, ऐसी जगह ये सर्वाइव कर जहाँ ठंडक बना रहे, जहाँ और या एसी हो। हमारे यहाँ ये winter में बहुत ही अच्छे सर्वाइव फ्लावरिंग करते हैं, सेम टू सेम रोज़ की तरह लगते हैं। मतलब पॉट के मैं साइज़ भी आपको बता दूँ, पाँच इंच के पॉट में ये सर्वाइव कर जाते हैं। मैंने आपकी इस पर वीडियो डाल रखे हैं, आप चेक कर सकते हैं किस तरह से इसकी केयरिंग माँगता है। तो देखिए इसकी वैरायटी बहुत है। हमारे यहाँ ये वन हंड्रेड रुपीज़ से लेके टू हंड्रेड रुपीज़ की रेंज में मिल जाते हैं। तो इनको आप बाय कर सकते हैं नर्सरी से या कटिंग के थ्रू भी ईजिली लग जाते हैं। अब मैं जो प्लांट आपको दिखा रही हूँ वो भी बहुत ही खूबसूरत flowering plant है और बहुत ही प्यारी flowering single pattern and double pattern में भी मिलती हैं। तो इनको भी आप इजी लगा सकते हैं। हम अगर इनको तेज़ धूप में रख देते तो इनकी पत्तियाँ आप देखते हैं कि जल जाती हैं। अगर हम इनको थोड़ा शेड में रखते हैं तो ये बहुत ही अच्छी सर्वाइव करती है। बहुत ही नाजुक flowering plant है, तेज़ धूप को बर्दाश्त नहीं कर सकता है। तो इसको भी आप इजीली लगा सकते हैं, आप चाहे सिंगल पैटर्न या डबल पैटर्न, आपको ये फिफ्टी से हंड्रेड रुपीज़ की रेंज में मिल जाएगा। तो चलिए और देखते हैं, बहुत ही अच्छा सिनेरिया flowering plant है। तो ये धूप में भी सर्वाइव कर जाता है, बहुत तेज़ धूप होती है तो फ्लावरिंग जल्दी से डल हो जाती है। अगर इनको हम शेड में रखते हैं या कम धूप लग रही है तो ये बहुत ही अच्छा इसका कलर बिल्कुल ब्राइटनेस आती है और फ्लावरिंग बहुत अच्छी रहती है, काफ़ी दिन फ्लावरिंग रहती है इसकी। और कलर की वैरायटी बहुत सारी है, ट्वेंटी रुपीज़ की रेंज से लेके फिफ्टी रुपीज़ की रेंज में मिल जाता है।
फाइव इंच के जो पॉट में सफिशेंट है। आप जो flowering plant देख रहे हैं, ये कम से कम छः इंच के सात इंच के फ्लावरिंग पॉट में लगा हुआ बहुत ही अच्छा flowering plant है। इसको हम इंडोर रख सकते हैं। हमारे ऐसी धूप की हल्की सी गर्माहट या धूप बाहर की या रोशनी अच्छी समझ लीजिए, ऐसी जगह रखिए। अब मैं जो प्लांट लेके आई हूँ, बहुत ही न्यू प्लांट है और इसको हम लिपस्टिक के नाम से भी बहुत ही ईजिली मांग सकते हैं और फ्लावरिंग भी बहुत अच्छी होती है, खूबसूरत लगती है। फ्लावरिंग अगर नहीं आ रही है तो इसके लीव्स भी बहुत प्यारी लगती हैं। तो ये हमारे यहाँ वन हंड्रेड रुपीज़ की रेंज में मिल जाता है और ये कटिंग के थ्रू भी ईजिली लग जाते हैं और शेड लविंग प्लांट है, तो कुछ शेडों को बहुत पसंद करने वाले। अब मैं जो प्लांट आपको दिखा रही हूँ, मैं आपको ये नहीं कह रही हूँ कि आप बिल्कुल आप देखिए बिल्कुल खिड़की के पास रखा है, खिड़की से धूप छनके आ रही है, तो ऐसी जगह इन प्लांटों को आप रखेंगे तो बहुत अच्छा रिजल्ट आपको मिलने वाला है। ड्राइंग रूम में रख रहे हैं तो जहाँ खिड़की हो वहाँ रखिए। और प्लांट को हमेशा बाहर की हवा भी बहुत ज़रूरी होती है, एकदम बाहर नहीं। आप मैं जो आपको प्लांट दिखा रही हूँ बहुत ही अच्छी flowering plant है। ये हंड्रेड रुपीज़ की रेंज से स्टार्टिंग हो जाती है हमारे यहाँ, टू हंड्रेड रुपीज़ की रेंज में मिल जाता है। अब एंथोरियम की बात कर लेते हैं। एंथोरियम की वैरायटी तो आप सभी जानते हैं, वाइट कलर से लेके क्रीम, थोड़ी सी रेड और बहुत ही प्यारी flowering plant है। तो हम इनको भी इंडोर रख सकते हैं। और मैंने आपको जो बताया है कहाँ रखना, ये हमारे यहाँ थोड़ा सा कॉस्टली मिलता है, फोर हंड्रेड रुपीज़ की रेंज में मिलता है या थ्री हंड्रेड की रुपीज़ की रेंज में ग्रोथ के हिसाब से, तो इनको भी लगा लीजिए। आप मैं जो प्लांट आपको दिखा रही हूँ वो भी बहुत अच्छी flowering plant है, अफ्रीकन, और ये बहुत ही प्यारी फ्लावरिंग के साथ साथ इसकी लीव्स भी बहुत प्यारी लगती हैं। कलर की वैरायटी बहुत अच्छी आपको मिलने वाली है और इनको भी आप इसी जगह ऐसी जगह रख सकते हैं जो मैंने आपको बताया है। तो हमारे यहाँ ये वन हंड्रेड रुपीज़ की रेंज से लेके टू हंड्रेड रुपीज़ की रेंज में मिलता है। आप ये जो प्लांट लेके आई हूँ वो हमारे यहाँ टू हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ की रेंज से लेके और थ्री हंड्रेड रुपीज़ की रेंज में मिल जाता है। बहुत ही अच्छा प्लांट है, flowering plant है, इसको भी आप आसानी से लगा सकते हैं और काफ़ी दिन तक फ्लावरिंग रुकती है इसकी और बहुत ही प्यारी। देखिए मैंने जितने आपको प्लांट दिखाए हैं, अब आ जाते हैं कैलेंचुई के बहुत ही अच्छी flowering plant है। तेज़ धूप में भी रहता है, गर्मियों में तो कम रहता है और तेज़ धूप में, शेड में ये हर तरीके सर्वाइव कर जाता है और बहुत ही प्यारी फ्लावरिंग होती है। फिफ्टी रुपीज़ की रेंज से लेके वन हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ की रेंज तक में मिल जाता है। ग्रोथ के हिसाब से मैंने हमेशा आपको कहा है कि ग्रोथ अगर अच्छी होगी तो उस हिसाब से नर्सरी वाले हमसे पैसे लेते हैं। अगर ग्रोथ छोटी है तो थोड़े से पैसे से जो फिफ्टी रुपीज़ की रेंज में मिल जाएगी, तो इस तरह से मिल जाएगा। डबल पैटर्न, सिंगल पैटर्न आप ले सकते हैं। अब मैं जो प्लांट दिखा रही हूँ वो भी बहुत ही अच्छा प्लांट है, flowering plant है एंड ये हमारे यहाँ थ्री हंड्रेड से लेकर सिक्स हंड्रेड रुपीज़ की रेंज में मिल जाता है। आप इन सबको लेके अपने गार्डन में, टेरेस पे या बालकनी में ऐसी जगह लगा सकते हैं जहाँ शेड रहे रहता हो, वहाँ लगाएंगे तो इनकी फ्लावरिंग भी आपको अच्छी मिलेगी। और कुछ प्लांट ऐसे होते हैं जिनको धूप बहुत कम होती लगनी चाहिए, जिनको बर्दाश्त नहीं कर पाते हैं, तो वो शेड लविंग प्लांट होते हैं। जो बहुत तेज़ धूप को भी बर्दाश्त कर लेते हैं वो सन लविंग प्लांट होते हैं। तो मैंने आपको जो छोटी सी लिस्ट दी है, वैरायटी तो बहुत सारी है, मैंने जो कोशिश किया है कि आपको कम जग थोड़ी सी टाइम में और काफ़ी जानकारी देने की कोशिश की है। तो ये प्लांट मैंने और एक बात का ज़रूर ख्याल रखिएगा, जितने प्लांट आप इंडोर रख रहे हैं, जब तक मिट्टी ड्राई ना हुआ करे तब तक आप पानी मत दीजिए। मिट्टी हल्की ड्राई होना भी ज़रूरी होता है, जो हमारे उसमें बैक्टीरिया हो जाते हैं उनको भी मारना ज़रूरी होता है। अगर नहीं आप लगातार पानी दे देंगे तो फंगस की जगह से, फंगस की वजह से भी प्लांट आपके ख़राब हो जाते हैं, मर जाते हैं, गल जाते हैं। तो कोशिश किया है मैंने, आपको अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल बटन दबाना ज़रूर देखिए, जिससे मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी को मिल सके। Thank for watching my video. बहुत बहुत धन्यवाद।